तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली एक और ज़बरदस्त वीडियो के साथ मैं वापस आ चुकी हूँ और आज से स्टार्ट हो रहा है आप सभी लोगों का Urdu grammar यानी कि urdu qawaid। Urdu qawaid का आगाज़ है ये, जो कि क्लास टेंथ और ट्वेल्थ दोनों क्लास के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यानी कि ये urdu qawaid मैं स्पेशली क्लास टेंथ और ट्वेल्थ वालों के लिए ही पढ़ा रही हूँ, लेकिन इसके अलावा यानी कि क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के अलावा अगर आप किसी इंट्रेंस या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी ये क्लास और इसके आगे आने वाला जितना भी क्लास होगा वो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि urdu qawaid तो सभी एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, तो इसी वजह से urdu qawaid सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आज के इस वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखिए पूरे लगन और मगन के साथ, क्योंकि urdu qawaid से एक भी क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है आपका। देखिए जितने भी क्लास टेंथ और ट्वेल्थ वाले विद्यार्थी हमारी बात को जरा गौर से एकदम ध्यान से सुनिए। urdu qawaid से आप लोग के एग्जाम में तैंतीस प्रतिशत यानी कि थर्टी थ्री परसेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और ये जो तैंतीस प्रतिशत क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना, इसमें से एक भी क्वेश्चन आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे, ये मैं आप लोगों को विश्वास दिलाती हूँ। क्योंकि जितना भी जिस भी जिस जिस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं urdu qawaid के, वो सारे टॉपिक को कवर कराए जाएंगे और उस टॉपिक से जिस जिस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सारे क्वेश्चन भी कराए जाएंगे। एक भी क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है, क्योंकि जो भी क्वेश्चन मैं कराती हूँ और जो भी टॉपिक पढ़ाती हूँ उससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। पिछले सेशन में आप लोग देख सकते हैं, पिछले सेशन में मैं Urdu grammar में जितना भी पढ़ाई थी, जितना भी टॉपिक पढ़ाया गया था और जितना भी क्वेश्चन कराया गया था, लगभग क्वेश्चन जो है ना डायरेक्ट हूबहू लड़े थे फाइनल एग्जाम में। अभी ऐसा आप लोग नहीं सोचिएगा कि मैं तारीफ़ कर रही हूँ, जो रियलिटी है वो आप लोगों को बताया जा रहा है। अभी तक पिछले सेशन के स्टूडेंट का जो है ना रिव्यू हमारे कमेंट बॉक्स में भरा पड़ा है, आप लोग देख सकते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन लड़ता है, ठीक है ना। तो urdu qawaid को तो लेकर आप लोग को बिल्कुल भी टेंशन लेना ही नहीं है। urdu qawaid से एक भी क्वेश्चन आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे, बल्कि हंड्रेड परसेंट करेक्ट बनाकर लिख कर आएंगे, ठीक है। urdu qawaid के सारे टॉपिक को कवर कराया जाएगा। और आज से जो urdu qawaid स्टार्ट हो रहा है ना, एकदम नए अंदाज में, एकदम मज़ेदार अंदाज में, ये यूनिक अलग हटकर होगा। इसके पहले भी मैं आप लोगों को Urdu grammar पढ़ाई हूँ, यानी कि पिछले सेशन में urdu qawaid बहुत सारे टॉपिक को पढ़ाया गया है, urdu qawaid को पढ़ाया गया है, लेकिन आज से जो सेशन स्टार्ट हो रहा है यानी कि अभी जो आप लोग को urdu qawaid पढ़ाया जाएगा ये अलग हटकर होगा और ज़्यादा टिप्स और ट्रिक्स पर ध्यान दिया जाएगा। जितना ज़्यादा आसान हो सके उतना आसान बनाकर आप लोगों को पढ़ाया जाएगा। आज के इस वीडियो में सबसे पहले urdu qawaid के अंतर्गत हम लोग सबसे पहला टॉपिक Wahid jama को पढ़ने वाले हैं। इसके पहले भी मैं आप लोग को Wahid jama पढ़ाई हूँ, बहुत सारे वीडियोस आप लोग को मिल जाएंगे यूट्यूब पर, अभी तक अवेलेबल हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में आप लोग तो ये जानेंगे ही Wahid jama किसे कहते हैं, Wahid jama आप लोग को पढ़ाया जाएगा, प्लस Wahid jama को याद रखने का ट्रिक भी बताया जाएगा। आज तक आप लोग को कोई भी Wahid jama को याद रखने का ट्रिक नहीं बताया होगा, पूरा यूट्यूब खंगाल डालिए। आप लोग अगर ऐसा ट्रिक सुने भी होंगे ना तो हमारे द्वारा ही सुने होंगे, क्योंकि ये ट्रिक मैं आप लोग को ऑलरेडी ज्ञापन एंट्रेंस अकेडमी पर, जहाँ पर एंट्रेंस और कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कराई जाती है, वहाँ पर एक बार बता चुकी हूँ। तो हो सकता है कि आप लोग वहाँ से सुने हो। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं सिर्फ Wahid jama Wahid jama कर रही हूँ, आखिर ये Wahid jama होता क्या है। जो नए स्टूडेंट है वो सोच रहे होंगे कि Wahid jama किसे कहते हैं।
लेकिन आप लोग टेंशन फ्री रहिए। आज के इस वीडियो को इसी वजह से तो मैं बोल रही हूँ, पूरे लगन और मगन के साथ कंप्लीट देखिएगा, पूरे जोश जुनून के साथ। आज के इस वीडियो में आप लोगों को पता चलेगा कि Wahid jama कहते किसे हैं, आखिर Wahid jama है क्या और Wahid jama से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और Wahid jama lafz को याद रखने का ट्रिक क्या है। ये हर एक चीज़ मतलब कंप्लीट आप लोगों को Wahid jama के बारे में जानकारी मिलेगी, ठीक है। तो स्टार्टिंग में ही मैं आप लोगों को कहूँगी कि वीडियो को लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके आप लोग करें। लाइक तो बस एक ही बार किया जाता है, लाइक एक बार करें और जितना ज़्यादा हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि सबसे ज़्यादा आप सभी लोगों का प्यार और सपोर्ट जो मिलता है वो Urdu qawaid यानी कि Urdu grammar पर ही मिलता है। तो इसी तरीके से आप अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें, बरकरार रखें और आज से जो Urdu grammar स्टार्ट हुआ है इसको भी आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। व्हाट्सएप ग्रुप जितने भी है ना, सारे व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दें, स्टेटस हो सके तो लगा दीजिएगा। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और लास्ट तक कंप्लीट वीडियो को देखना है ताकि इस टॉपिक के बारे में सारी जानकारी आप लोगों को मालूम हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। Urdu qawaid के अंतर्गत सबसे पहला टॉपिक है Wahid jama. Wahid jama को समझते हैं। हो सकता है कि थोड़ा बहुत आप लोग पहले से जानते हों और जो नए स्टूडेंट हैं वो बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे, तो आप लोगों को कंप्लीट वीडियो को देखना है। सारा चीज़ आप लोग Wahid jama के बारे में जान जाएंगे और Wahid jama lafz को याद रखने का ट्रिक भी आप लोगों को बताया जाएगा, ठीक है। सबसे पहले समझते हैं कि Wahid jama lafz आखिर कहते किसे हैं। देखिए, वाहिद जिसको हिंदी में कहा जाता है एक वचन और इंग्लिश में कहा जाता है सिंगुलर। उसी तरीके से है जमा। जमा को हिंदी में कहा जाता है बहुवचन और इंग्लिश में कहा जाता है प्लूरल, यानी कि singular plural, एक वचन बहुवचन Wahid jama उर्दू में, ठीक है। मतलब कि एक वचन का मतलब क्या है, कोई भी एक चीज़ को हम लोग कहते हैं एक वचन, और उर्दू में वाहिद यानी कि कोई भी एक चीज़ वाहिद कहलाता है। एक आँख वाहिद कहलाएगा, एक मार्कर वाहिद कहलाएगा, एक कान वाहिद कहलाएगा, एक हाथ वाहिद कहलाएगा, एक पैर वाहिद कहलाएगा। कोई भी एक चीज़ क्या कहलाता है, वाहिद कहलाता है। उसी तरीके से जमा यानी कि प्लूरल बहुवचन, यानी कि एक से ज़्यादा चीज़ों को हम लोग क्या कहते हैं, जमा कहते हैं। एक से ज़्यादा आंखें हो गई, दो हो गई, तीन हो गई, चार हो गई, तो उसको क्या कहेंगे, जमा कहेंगे। एक से ज़्यादा मार्कर तो जमा, एक से ज़्यादा हाथ तो जमा, एक से ज़्यादा पैर जमा, ठीक है। कोई भी एक से ज़्यादा चीज़ हो जाती है, दो तीन चार पाँच, तो उसको कहते हैं हम लोग जमा। तो आप लोग सोच रहे होंगे ये तो इतना आसान टॉपिक है, Wahid jama कितना आसान है, किस, किसी भी एक चीज़ को वाहिद कहते हैं और एक से ज़्यादा चीज़ को जमा कहते हैं, इतना आसान क्वेश्चन कैसे पूछ देता है एग्ज़ाम में। आप लोग यही सोच रहे होंगे, लेकिन आप लोगों की सोच यहाँ पर गलत हो जाती है, क्योंकि इतना आसान, जितना आसान आप लोगों को लग रहा है उतना आसान है नहीं। अब आप लोगों को इसको बिल्कुल टफ भी नहीं समझ लेना है, क्योंकि आसान नहीं है तो बहुत ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है। इसको एकदम आसान बनाकर हम आपको बताएंगे। देखिए इसे क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है। मान लीजिए एक एक वर्ड ले ली मैं तस्वीर, ठीक है, तस्वीर का जमा क्या होगा बताइए। तस्वीर, एक तस्वीर है, एक फ़ोटो है, तो वो तो हो गया वाहिद, ठीक है। तो तस्वीर का जमा क्या होगा? ढेर सारी तस्वीर हैं तो उसको क्या कहेंगे? तस्वीरें। आप लोग कहेंगे हाँ, तस्वीर का जमा तस्वीरें होंगी। मान लीजिए क्वेश्चन पूछ दिया कि तस्वीर का जमा क्या होगा, ऑप्शन ए में दिया रहेगा तस्वीरें, बी में दिया रहेगा तस्वीरों, सी में दिया रहेगा तसावीर और डी में दिया रहेगा तसव्वुर। तो तस्वीर का जमा क्या होगा आप लोग बताइए। आप लोग सोच रहे होंगे कि तस्वीर का जमा तस्वीरें होगा, क्योंकि तस्वीरें का मतलब क्या, ढेर सारी तस्वीर, लेकिन ऐसा नहीं है। तस्वीर का जमा तस्वीरें नहीं, बल्कि उर्दू में तस्वीर का जमा यानी कि बहुवचन होता है तसावीर, यानी कि तसावीर का मतलब होता है ढेर सारी तस्वीरें। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं उर्दू थोड़ा सा यहाँ पर टफ लगने लगता है स्टूडेंट को। तस्वीर का जमा तस्वीरें होना चाहिए तो उर्दू में तस्वीर का जमा तसावीर होता है। उसी तरीके से मान लीजिए एक लफ्ज़ उठा लीजिए किताब, मैं पूछे कि बताइए किताब का जमा यानी कि किताब का बहुवचन क्या होगा, तो आप लोग आप लोग कहेंगे कि किताब का जमा किताबें होंगे, मतलब किताब का जमा किताबें होगा, किताबें का मतलब ढेर सारी किताबें, यानी कि किताबें क्या हो गया, जमा बहुवचन हो गया। लेकिन उर्दू में किताब का जमा किताबें नहीं बल्कि किताब का जमा कुतुब हो जाता है, ठीक है। तो तस्वीर का जमा तसावीर। उसी तरीके से मान लीजिए खबर है, खबर तो खबर का जमा खबरें हो, आप लोगों को लग रहा होगा कि खबरें होगा, लेकिन खबर का जमा उर्दू में खबरें नहीं बल्कि अखबार होता है। अखबार का मतलब क्या, ढेर सारी खबर। तो जो हम लोग अखबार पढ़ते हैं ना, उसका मतलब क्या, अखबार जो है ना ये एक उर्दू लफ्ज़ है, ठीक है, उर्दू वर्ड है, उर्दू का वर्ड। अखबार का मतलब होता है ढेर सारी खबरें, ढेर सारी अखबार में क्या होती है, ढेर सारी खबरें होती है ना, तो खबर का जमा होता है अखबार। किताब का जमा होता है कुतुब। कायदा, कायदा का जमा होता है कवायद। देखिए कायदा का मतलब होता है एक नियम एक कानून, यानी कि कायदा क्या है, वाहिद लफ्ज़ है, और इसी का जमा लफ्ज़ होगा कवायद। कवायद का मतलब होता है ढेर सारे नियम और ढेर सारे कानून। तो आप लोग देख सकते हैं कि जो कवायद है ना, ये कायदा का जमा लफ्ज़ है, यानी कि उर्दू कवायद। उर्दू कवायद का मतलब क्या, उर्दू को पढ़ने लिखने सीखने और सही तरीके से बोलने के लिए जो हम लोग ढेर सारे नियम और कानून को पढ़ते हैं ना, उसी को कहा जाता है उर्दू कवायद। कवायद को इंग्लिश में ग्रामर और हिंदी में व्याकरण कहा जाता है। तो आप उर्दू कवायद बोलिए, Urdu grammar बोलिए या फिर उर्दू व्याकरण बोलिए, बात एक ही है। उर्दू कवायद का मतलब I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। उर्दू भाषा को पढ़ने लिखने सही तरीके से बोलने के लिए समझने के लिए जो है ना, हम लोग जो नियम और कानून, ढेर सारे नियम कानून को पढ़ते हैं, वो क्या कहलाता है, उर्दू कवायद कहलाता है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि उर्दू में जो है ना ये Wahid jama lafz थोड़ा टफ हो जाता है, इसका फंडा ही अलग है। तस्वीर का जमा तस्वीरें होना चाहिए तो तसावीर हो गया, खबर का जमा खबरें होना चाहिए तो अखबार हो गया, किताब का जमा किताबें होना चाहिए तो कुतुब हो गया, कायदा का कवायद हो गया, यानी कि उर्दू का बिल्कुल ही फंडा अलग है। यहाँ पर स्टूडेंट परेशान हो जाते हैं कि ये कैसे हो गया, वो टेंशन में आ जाते हैं कि आखिर याद कैसे रखें, तस्वीर का तस्वीर, खबर का अखबार, आखिर इसको याद कैसे रखेंगे। तो इसी परेशानी को और इसी टेंशन को दूर करने के लिए तो मैं ट्रिक बनाई हूँ ना। तो अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो सबसे पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि अब मैं बोर्ड को मिटाऊंगी और ट्रिक में आप लोग को बताऊंगी ढेर सारे Wahid jama lafz को लिखकर। वो जितने भी लफ्ज़ होंगे वो आप लोग के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। मतलब हो सकता है कि उन्हीं अल्फाज में से दो तीन लफ्ज़ उठाकर आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ दे। देखिए लफ्ज़ का जमा होता है अल्फाज, यहाँ पर भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ। लफ्ज़ का मतलब क्या, वर्ड, शब्द। तो लफ्ज़ हो गया एक वाहिद, यानी कि लफ्ज़ का मतलब एक वर्ड, यानी कि लफ्ज़ क्या है, एक वाहिद है। और लफ्ज़ का जमा क्या होगा, ढेर सारे लफ्ज़ को क्या कहेंगे, लफ्ज़ का जमा होता है अल्फाज। अल्फाज का मतलब होता है ढेर सारे लफ्ज़, ढेर सारे वर्ड। तो लफ्ज़ एक वाहिद है और लफ्ज़ का जमा यानी कि प्लूरल होता है अल्फाज। अल्फाज का मतलब होता है ढेर सारे लफ्ज़, ढेर सारे वर्ड। उसी तरीके से मान लीजिए हर्फ है, तो हर्फ का मतलब क्या, लेटर। एक हर्फ क्या कहलाएगा, वाहिद कहलाएगा, यानी कि हर्फ क्या है, वाहिद है। और हर्फ का जमा क्या होगा, तो हुरूफ होता है। हर्फ का जमा हुरूफ, हुरूफ का मतलब होता है ढेर सारे हर्फ, ढेर सारे लेटर, ठीक है। तो हर्फ का जमा हुरूफ, लफ्ज़ का जमा अल्फाज। उसी तरीके से कायदा का जमा कवायद। अब चलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ ट्रिक Wahid jama को याद रखने का। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, हालांकि स्क्रीनशॉट लेने वाली कोई बात ही नहीं, आप लोग डायरेक्ट कॉपी पर भी उतार सकते हैं। लेकिन एक और बात मैं आप लोग को बता दूं कि आज की क्लास में जो कुछ भी आप लोगों को बताया जाएगा, जो कुछ भी पढ़ाया जाएगा, इसका पीडीएफ भी टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया जाएगा। तो अगर आप लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो उसका लिंक जो है ना इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है, आप लोग लिंक पर क्लिक करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका पीडीएफ जो कुछ भी पढ़ाया जाएगा डाल दिया जाएगा टेलीग्राम पर। अदरवाइज स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैं बोर्ड पर लंबा चौड़ा लिख दी हूँ और चलिए समझते हैं ट्रिक को। यहाँ पर मैं लिख दे रही हूँ ट्रिक, ठीक है, Wahid jama lafz को पहचानने का ट्रिक। ब्लैक कलर के मार्कर से मैं जितने भी लफ्ज़ को लिखी हूँ वो सभी वाहिद लफ्ज़ हैं और ब्लू कलर के मार्कर से मैं जितने भी लफ्ज़ को लिखी हूँ वो सारे अल्फाज जो है ना वो जमा लफ्ज़ हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला लफ्ज़ है कायदा। कायदा का आप लोग जानते हैं कवायद होता है। कायदा का जमा क्या होता है, कवायद। उसी तरीके से इसी लफ्ज़ जैसे जो जितने भी प्रोनाउंस होने वाले लफ्ज़ हैं उनका भी जमा बिल्कुल हूबहू होगा। जैसे कि कायदा के जैसा ही प्रोनाउंस होता है, बोला जाता है फ़ायदा। कायदा और फ़ायदा दोनों का प्रोनाउंसिएशन, उच्चारण सेम है ना, तलफ़्फ़ुज़ सेम है ना, तो इसी वजह से इनका जो जमा लफ्ज़ होगा उनका भी मतलब जो जमा लफ्ज़ बनेगा वो भी बिल्कुल सेम बनेगा। ये है ट्रिक।
ट्रिक को ज़रा ध्यान से, यहाँ पर कॉमन सेंस वाली बात है, तो समझिए। कायदा का जब कवायद हो रहा है तो कायदा के जैसा ही प्रोनाउंस हो रहा है फ़ायदा, तो फ़ायदा का भी जमा क्या होगा, फ़वायद होगा। उसी तरीके से दायरा, तो दायरा का दवायर, यानी कि एक जैसे प्रोनाउंस होने वाले जो लफ्ज़ होते हैं ना, उनका जो जमा लफ्ज़ बनता है वो भी बिल्कुल एक जैसा होता है। कायदा का कवायद तो फ़ायदा का फ़वायद, दायरा का दवायर, अकीदा का अकायद, लतीफ़ा का लताइफ़, कसीदा का कसायद, हकीकत का हक़ाइक़, अजीब का अजायब, दलील का दलाइल, तोहफ़ा का तहाइफ़, कर्ज़ का कराइज़, उसी तरीके से फ़र्ज़ का फ़राइज़ और अव्वल का अवाइल। तो ये जितने भी लफ्ज़ हैं ये एक ही जैसे प्रोनाउंस होने वाले लफ्ज़ हैं और इनका जो जमा लफ्ज़ बन रहा है वो भी बिल्कुल एक ही जैसा बन रहा है, यानी कि एक ही जैसा प्रोनाउंस हो रहा है। तो इसको आप आसानी से याद रख सकते हैं कि नहीं। ये कैटेगरी नंबर वन है, इसको आप आसानी से याद रख सकते हैं क्योंकि इन ये जितने भी लफ्ज़ हैं इनका जो जमा लफ्ज़ बन रहा है वो उनका प्रोनाउंसिएशन बिल्कुल सेम है। कवायद, फ़वायद, दवायर, अकायद, लताइफ़, कसायद, हक़ाइक़, अजायब, दलाइल, तहाइफ़, फ़राइज़, अवाइल, ठीक है। यानी कि जो जमा लफ्ज़ है इनका प्रोनाउंसिएशन बिल्कुल सेम है, उच्चारण तलफ़्फ़ुज़ बिल्कुल सेम है, तो इसको आप आसानी से याद रख सकते हैं। I hope आप लोगों को कैटेगरी नंबर वन समझ में आ गया होगा और ट्रिक पता चल गया होगा। ट्रिक क्या है? ट्रिक ये है कि तलफ़्फ़ुज़ के बेस पर जमा लफ्ज़ बन रहा है यहाँ पर, यानी कि जिस लफ्ज़ का तलफ़्फ़ुज़ प्रोनाउंसिएशन सेम है उसका जमा लफ्ज़ भी बिल्कुल बिल्कुल हूबहू, यानी कि वो भी प्रोनाउंसिएशन में सेम हो रहा है, ठीक है। ये है ट्रिक। उसी तरीके से कैटेगरी नंबर दो देखिए, यहाँ पर बरकत का बरकात है, तो उसी तरीके तसव्वुर का तसव्वुरात, तहकीक का तहकीकात, यानी कि ये जो जमा लफ्ज़ बन रहा है उसमें आ हो जा रहा है, बरकत है तो इसमें आ यानी कि आ जुड़ जा रहा है, बरकात यानी कि आ जुड़ जाए, तसव्वुर का तसव्वुरात, तहकीक का तहकीकात, सवाल का सवालात, जवाब का जवाबात, हज़रत का हज़रात, हरकत का हरकात, बरकत का बरकात तो हरकत का हरकात, सवाल का सवालात, जवाब का जवाबात, हरकत का हरकात हो गया, ख़तरा का ख़तरात, कलमा का कलमात, कता का कतात, ज़रूरत का ज़रूरियात, मुमकिन का मुमकिनात। तो ये जितने भी लफ्ज़ हैं ये एक ही जैसे, एक लगभग एक ही जैसे प्रोनाउंस हो रहे हैं और इनका जो जमा लफ्ज़ बन रहा है उनका भी प्रोनाउंसिएशन यानी कि तलफ़्फ़ुज़ जो है ना बिल्कुल सेम है। तो I hope आप लोगों को इसको भी आसानी से याद हो जाएगा, ठीक है। आप लोग आसानी से याद कर सकते हैं। देखिए बरकत का बरकात है, उसी से तसव्वुरात, तहकीकात, सवालात, जवाबात, हज़रात, हरकात, ख़तरात, कलमात, कतात, ज़रूरियात, मुमकिनात, ये जितने भी जमा लफ्ज़ हैं इनका प्रोनाउंसिएशन तलफ़्फ़ुज़ बिल्कुल सेम है ना, ठीक है। तो इसको आप आसानी से याद रख सकते हैं। इसी वजह से जितने भी जो लफ्ज़ तलफ़्फ़ुज़ में बिल्कुल सेम है, एक ही जैसे प्रोनाउंस हो रहे हैं, उनका उच्चारण बिल्कुल सेम है, उसको एक जगह कैटेगरी वाइज करके मैं लिख दी हूँ। ये पहला कैटेगरी था जो कि वाय कायदा का कवायद आए में बदल जा रहा था, कवायद, फ़वायद, दवायर, अकायद, तो ये कैटेगरी नंबर वन था। उसी तरीके से ये कैटेगरी नंबर दो है जो कि जमा बनने पर आ में बदल जा रहा है, बरकत का बरकात, तसव्वुर का तसव्वुरात, यानी कि आ में बदल जा रहा है। अलिफ का एक्स्ट्रा, इसमें अलिफ जो है ना एक्स्ट्रा आ जा रहा है, बरकत में अलिफ एक्स्ट्रा आ गया है, बरकात हो गया है, तसव्वुर में अलिफ एक्स्ट्रा आ गया है, तसव्वुरात हो गया है, तहकीक में जो है ना अलिफ एक्स्ट्रा आ गया है, तहकीकात हो गया है, सवाल में अलिफ एक्स्ट्रा आ गया है, सवालात हो गया, अलिफ और ते एक्स्ट्रा आ गया है, सवालात हो गए। उसी तरह के जवाबात, इसमें आ आ यानी कि इसमें आ जो है ना एक्स्ट्रा आ जा रहा है, अलिफ एक्स्ट्रा आ जा रहा है, तो ये हो गया दूसरा कैटेगरी। तीसरा कैटेगरी देखिए, इसको भी आप आसानी से कैटेगरी वाइज करके मैं एक जगह लिख दी हूँ और इससे आप आसानी से याद कर सकते हैं। और ये सभी लफ्ज़ जो है ना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इन्हीं लफ्ज़ में से हो सकता है कि आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ दे कोई भी दो तीन लफ्ज़ उठाकर, तो ये भी याद रखिएगा। अब देखिए यहाँ पर लक़ब है तो लक़ब का जमा होता है अलकाब, तो उसी तरीके से बदन का अबदान, यानी कि इसमें जो है ना स्टार्टिंग में अलिफ़ का इजाफ़ा हो रहा है, यानी कि अलिफ़ की बढ़ंती हो रही है। जिस्म है तो जिस्म के स्टार्टिंग में अलिफ़ एक्स्ट्रा बढ़ जा रहा है अजसाम, और लास्ट में भी यहाँ पर अलिफ़ एक्स्ट्रा हो रहा है अजसाम। किस्म का है तो अकसाम अलिफ़ और यहाँ पर भी अलिफ़ अकसाम, किस्म का अकसाम, जिस्म का अजसाम, ज़िद का तो अजदाद, यानी कि यहाँ पर भी स्टार्टिंग में ही अलिफ़ बढ़ रहा है और यहाँ पर भी अलिफ़ बढ़ रहा है। हाल का अहवाल, यहाँ पर भी अलिफ़ और यहाँ पर भी अलिफ़, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं ये ऐसे कैटेगरी हैं जिसमें जितने भी वाहिद लफ्ज़ हैं उनका जो जमा लफ्ज़ बन रहा है उसमें स्टार्टिंग में भी अलिफ़ जुड़ रहा है और फिर लास्ट के सेकंड पोजीशन पर भी अलिफ़ जुड़ रहा है। जैसे कि लक़ब का जमा क्या होगा अलकाब, तो यानी कि स्टार्टिंग में अलिफ़ और यहाँ पर भी अलिफ़, बदन का स्टार्टिंग में अलिफ़ और यहाँ पर भी अलिफ़, ठीक है। जिस्म का अजसाम स्टार्टिंग में अलिफ़ और यहाँ पर भी अलिफ़, किस्म का अकसाम, ज़िद का अजदाद, हाल का अहवाल, ठीक है, दौर का अदवार, अदद का अदाद, रूह का अरवाह, सबब का असबाब, लफ्ज़ का अल्फाज, मर्द का अमराज, वक्त का औकात, ठीक है। तो ये सभी लफ्ज़ क्या हैं, ऐसे लफ्ज़ हैं जिनका जमा बनने पर क्या हो रहा है, अलिफ़ का इजाफ़ा हो रहा है, यानी कि अलिफ़ की बढ़ंती हो रही है। उसी तरीके से कैटेगरी नंबर फोर देखिए, तसव्वुर, तसव्वुर तो हो गया ना, तसव्वुर, एक मिनट, इसमें तसव्वुर नहीं लिखा गया है, तसव्वुर का तसव्वुरात होगा, इसमें मैं ज़रूर लिखी होंगी, एक मिनट, इसमें नहीं लिखा गया, ये रहा तसव्वुर का तसव्वुरात। देखिए तसव्वुर का तसव्वुरात और एक है तस्वीर, तसव्वुर और तस्वीर दोनों अलग अलग लफ्ज़ हैं। तसव्वुर का मतलब होता है इमेजिनेशन, ठीक है, तो तसव्वुर का जमा होता है तसव्वुरात, लेकिन यहाँ पर है तस्वीर, इस तस्वीर का मतलब होता है फ़ोटो, इमेज, ठीक है। तो तब तस्वीर का जमा होता है तसावीर और तसव्वुर का जमा होता है तसव्वुरात, तस्वीर का जमा तसावीर, तकरीर का जमा तकारीर। आप लोग देख सकते हैं कि जैसे प्रोनाउंस हो रहे हैं दोनों लफ्ज़, तो इनका जमा लफ्ज़ भी क्या होगा, बिल्कुल एक ही जैसे प्रोनाउंस होगा। तो तस्वीर का तसावीर, तकरीर का तकारीर, तारीख़ का तवारीख़, यानी कि इसमें वाव का इजाफ़ा हो रहा है, वाव और अलिफ़ का इजाफ़ा हो रहा है। देखिए तस्वीर का तसावीर, अलिफ़ का इजाफ़ा हुआ, तकरीर का तकारीर, उसे तारीख़ का तवारीख़, आखिर का अवाखिर, तसनीफ़ का तसानीफ़, तरकीब का तराकीब, तर्जुमा का तराजुम, सॉरी तर्जुमा का तराजिम, लाजिम का लवाजिम, मदरसा का मदारिस, मंजिल का मनाजिल, मस्जिद का मसाजिद, मुल्क का ममालिक और महफिल का मुहाफिल, ठीक है। तो ये कैटेगरी नंबर फोर हो गए। उसी तरीके से कैटेगरी नंबर फाइव में है हर्फ का हरूफ, हक का हुकूक, जिस तरह हर्फ का हरूफ है यानी कि इसमें वाव ऊ का इजाफ़ा हो रहा है, हर्फ का हरूफ, उसी तरीके से हक में भी ऊ का इजाफ़ा होगा, हक का हुकूक, हद का हुदूद, रस्म का रसूम, रकम का रकूम, फ़तह का फ़तूह, वजह का वजूह, असल का असूल, शक का शकूक, अहद का अहूद, फ़न का फ़नून, कसर का कसूर, नकल का नकूल। तो ये कैटेगरी नंबर फाइव थे। और इस तरह से आप लोग देख सकते हैं, इसी ट्रिक का यूज़ करके आप इतने सारे जो बोर्ड पर लिखे हुए लफ्ज़ हैं ना, आसानी से इसको याद रख सकते हैं। अब मान लीजिए क्वेश्चन पूछ दिया कि बताइए मंजिल का जमा क्या होगा, ऑप्शन में दिया रहेगा मंजिलें, बी में दिया रहेगा मुनाजिल, सी में दिया रहेगा मंजूल और डी में दिया रहेगा मंजिल। तो आप लोग क्या बताएंगे, मंजिल का जमा मंजिलें होगा? जी नहीं। आप लोग ऐसा अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मंजिल का मंजिलें तो होगा नहीं, उसके बाद से मंजुल तो होगा नहीं, ठीक है, मंजिल भी नहीं होगा, यानी कि option number B is the correct answer, मंजिल का मनाजिल। ठीक है, इसी तरीके से इतने सारे लफ्ज़ मैं यहाँ पर लिख दी और आप लोग को बता दी, इसको आसानी से आप याद रख सकते हैं, दो तीन बार पढ़ेंगे आसानी से माइंड में फिट हो जाने वाला है। स्टार्टिंग में आप लोगों को ये ट्रिक जो है ना थोड़ा बचपना टाइप का लग रहा होगा कि ये कैसा ट्रिक है, ठीक है, अच्छा नहीं लग रहा होगा, थोड़ा ऑड फील हो रहा होगा आप लोगों को, ऑकवर्ड फील हो रहा होगा, लेकिन आप लोग टेंशन नहीं लीजिए। इसको जब आप लोग पढ़ेंगे ना दो तीन बार तो आसानी से ये ट्रिक इतने अच्छे तरीके से आप लोगों के माइंड में फिट होगा ना कि आप लोगों को लगेगा कि इससे बढ़िया ट्रिक तो हो ही नहीं सकता है। और सही बात है, इससे आसान ट्रिक आप, आप लोगों को Wahid jama lafz को याद रख रखने का मिल ही नहीं सकता है। मतलब बहुत ही मेहनत और मुशक्क़त के बाद ये ट्रिक तैयार किया गया है। सभी लफ्ज़ को एक जगह इकट्ठा करके, जो एक जैसे प्रोनाउंस होने वाले लफ्ज़ है ना, उसको मैं एक जगह इकट्ठा की, फिर एक जगह इकट्ठा की, मतलब category number one, category number two, category number three. अभी ये मैं कुछ का ही लिखी हूँ, अभी बहुत सारे वर्ड है जिसको मैं कैटेगरी वाइज की हूँ, उसका पीडीएफ टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया जाएगा, आप लोग टेंशन नहीं लीजिएगा, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा और बस इतना ही आप लोग याद रखें, इतना ही काफ़ी है। इतना याद रखेंगे ना तो ऐसा अंदाज़ा मिलेगा आप लोगों को कि हाँ इस लफ्ज़ का ये तो जमा होगा नहीं, इसका इस लफ्ज़ का ये जमा होना चाहिए। अब मान लीजिए एक लफ्ज़ उठ उठा लिए हम लोग, एक लफ्ज़ उठा लिया जाए हरकत, हरकत का जमा क्या होगा? ऑप्शन ए में दिया रहेगा हरकतें, बी में दिया रहेगा हरकत, बी में दिया रहेगा हरकात, सी में दिया रहेगा हरकतों। तो बताइए हरकत का हरकतें तो होगा नहीं, हरकतों भी नहीं होगा, मतलब ऑप्शन छांटने वाली बात आ जाती है। आप आसानी से ऑप्शन को छांट कर सही आंसर जो है ना टिक कर सकते हैं। ये है तरीका। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ये ट्रिक कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताइएगा। अभी तो ये सिर्फ Wahid jama का ट्रिक था, इसके आगे जितने भी वीडियो अपलोड होंगे और उसमें जो नए टिप्स और ट्रिक बताए जाएंगे उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे, इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं तो पहले से सब्सक्राइब करके रखे हुए तो कोई दिक्कत ही नहीं, आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए और अगर आप लोग नहीं किए हैं चैनल को सब्सक्राइब तो फटाफट कर लीजिएगा ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे, ठीक है ना। और एक बात ध्यान में रखिएगा, उर्दू में ट्रिक्स बनाना काफ़ी मुश्किल काम होता है, और बहुत ही मेहनत और मुशक्क़त के साथ ट्रिक बनाया जाता है। तो सबसे पहले यहाँ तक आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। आई होप आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।